अमेटी में एक दिन पहले अपराधियों ने एक सिक्षक के पूरे परिवार को चंद्रमिंटों में तबाह कर दिया गोली माल कर परिवार के सभी सदस्चों की निर्मम हत्या कर दी अपराधियों के होसले इतले बुलंद थे कि मासूम बच्चों तक को भी अपराधियों ने अपने कहर में नहीं बक्सा आपको बता दें कि इस घटना के बाद एक तरफ जहां पुलिस पर सवाल उठ रहा है वहीं परिवार के सदस सुदभुद खो बैठे हैं पिता ने कहा कि बेटा की मौत के बाद परिवार के लोगों पर जो तूट रहा है वह परिवार का लोग ही जानते हैं अपराधियों पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए बेटा तो वापस नहीं आएगा लेकिन पुलिस चाहती तो बेटा जिन्दा होता दरसल या पूरा मामला अमेठी जिले के सिवरतन गंसाना चेतर के अहरवा भावानिका है जहां राए बरैली जिले के गदागन साना चेतर के सुदामा पुरगाओं के रहने वाले सिख्छक सुनील कुमार अपने पतनी पूनम और दो मारसूम बेटियों के साथ रहते थे किराय के मकान पर रहने वाले सिक्षक सुनील कुमार जब दिन भर स्कूल में पढ़ाने के बाद वापस घर आये तुने नहीं पता था कि उनकी हत्या हो जाएगी और उनके परिवार को आज तवाह कर दिया जाएगा वहीं पिता ने इस पूरे मामले पर पुलिस पर भी सवाल उठाया है पिता का कहना है कि गर पुलिस चाहती तो आज उनका बेटा जिन्दा होता इसको साइब हमको जानकारी नहीं नहीं है तो पूरी घटा इसको आज देख रहे हैं यह घटना तो आज आज गाओं में किसी से दुस्मने एक चोटा बच्चा हो भी जानता है कि मतलब पहले भी जावाध पे निदू भूल जजते हमारा पुलिश में था, वहां, पुलिश में पुलिश कुन न कमेदेब है, कि भूलिश में सांधुकेज हैं सब्सक्राइब करने लगिए, आपधाहिव है पुलिश में से रहते थे holあと अपना अपना परूपार है, यहां रहते थे अब जद्धी जो उन्हों का नाम लिखा रहा कागद मा अब नाम लिखा होगा उसी का नाम लिखा है अब हम तो पढ़े नहीं नहीं ना अभ्याद में जद्धवाबर करें? आप तो पता नहीं है? तुमस्वाले पता है नहीं है? नहीं कि यहां तो हम जोना करीब आट तीन बजे से आए जाते हैं पुरु माम लेना पी क्या मांग आए अरे साहिब मांगते क्या अवलाद गया अवलाद तो मिली ना साहिब कि मिल जाईए इंसाब जो सरकार दे रहा है सरकारी मुलाजिन थे हमारा एक लड़का है उसको आप नोकरी दिला जाए दिया तो अच्छी बात है कि अब वह से हम दीवन काट लेंगे वहन के साहरे दो लड़के हैं एक कन्या एक बेटी ही बड़ी है